भागलपुर नगर निगम से इस बार फिर घोटाले की बात सामने आई है। दरअसल मेयर पति व जिला परिषद अध्यक्ष टुनटुन साह के जो प्राइवेट कर्मी हैं, उनके खाते में नगर निगम के खाते से भुगतान किया जा रहा था। फिलहाल नौ कर्मियों का उजागर हुआ है। उनके पूर्व कर्मचारी अनिल कुमार तांती ने इस मामले का उजागर किया है। इसको लेकर हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं भागलपुर नगर निगम के उपमहापौर राजेश वर्मा जी। इनसे ही हम बात करेंगे, वो इस मामले में क्या कहते हैं, इनसे ही हम जानेंगे। जिस घोटाले की बात सामने आ रही है, आठ लाख का घोटाला अभी पता चला है, आगे और कुछ पता चल सकता है, क्या कहेंगे इस पर?
नहीं, ये आ, मैं शहर से बाहर था अपने पारिवारिक काम के कारण। मुझे इस बात की सूचना जब मिली तो मुझे लगता है कि इस विषय पर जितनी प्रमुखता से आ, मुझे या अन्य किसी प्रतिनिधि को कहने की ज़रूरत है, उससे ज़्यादा इस विषय पर प्रमुखता से कहने की ज़रूरत इस वक्त महापौर साहिबा को है, क्योंकि ये सारी लांछन जो है कहीं ना कहीं उनके ऊपर या जिला परिषद अध्यक्ष के ऊपर है। और ये अभी विषय जांच का है। जांच के उपरांत ही ये चीज़ें स्पष्ट हो पाएंगी कि क्या वास्तविकता में ये चीज़ें हैं। इस तरीके से नगर निगम का पैसा जो है वो तमाम उनके यहाँ जो काम करने वाले कर्मचारी हैं उनके अकाउंट में जाता था, प्राइवेट कर्मचारी के अकाउंट में जाता है कि नहीं जाता है, ये बिल्कुल विषय जांच का है। और मैं किसी भी स्थिति में किसी भी प्रकार से किसी भी तरह के भ्रष्टाचार, चाहे वो कहीं भी हो रहा हो, उसके लिए हमेशा मैंने आवाज़ उठाने का काम किया है। आज मैं भागलपुर आया हूँ, मुझे इस बात की जानकारी मिली। कल रात में प्रिंट मीडिया के भी आ, लोगों ने इस बात के बारे में पूछा, तो मेरा स्टैंड बिल्कुल क्लियर है कि जो भी भ्रष्टाचारी है, जिसने भी भ्रष्टाचार किया है, उससे किसी भी रूप में नहीं बख्शना चाहिए। पर यह विषय जांच का भी है कि आखिर जिसके अकाउंट में इतने दिनों तक पैसे जा रहे थे, तो अब तक आ, मौन था, अब अचानक से उसने इस बात के बारे में कहा है। अगर सही में नगर निगम के तरफ से उसके अकाउंट में पैसा जा रहा था, वो जांच के उपरांत जब चीज़ें स्पष्ट होंगी, जो भी दोषी उस पर कार्रवाई हो।
इससे पहले आपने ट्रेड लाइसेंस मामले को उठाया था, बाकायदा डिप्टी सीएम से भी आप मिले थे और उनसे कार्रवाई करने की बात कही है, इस पर क्या विचार हो?
मैंने फिर आपसे, मैं वापस से आपको वही बात कहता हूँ कि मेरा स्टैंड बिल्कुल क्लियर है और मैं पूरी मजबूती से अपनी बात यहाँ, चाहे किसी भी बड़े पदाधिकारी के पास, चाहे बड़े जनप्रतिनिधि के पास, इसीलिए बोल पाता हूँ क्योंकि मैं ना हमको नगर निगम के किसी भी तरह के, नगर निगम में अब तक जितने भी उप महापौर हुए होंगे, आप इसकी भी फाइल ज़रूर आप लोग निकालना चाहिए, आपको देखना चाहिए। नगर निगम के तरफ से ही उनको गाड़ी, उनको ड्राइवर, उनको तेल का जो है वह वो सब मिलता था। ये जो कि उसको अधिकार है जो डिप्टी मेयर को मिलता था, वो उसी की बात मैं कर रहा हूँ। बावजूद उसके इस पूरे साढ़े चार साल के कार्यकाल में एक लीटर भी तेल मैंने नगर निगम या सरकारी पैसे का नहीं छुआ है। बावजूद उसके आज तक मैंने न गाड़ी का कोई नगर निगम से भुगतान लिया है और ना ही मेरे ड्राइवर को एक रुपया भी नगर निगम या किसी भी सरकारी कोष से मैंने लेने दिया है। उसके पीछे की वजह यही है कि जब तक मेरी पहली प्राथमिकता शहर के लोगों को मूलभूत समस्या से कैसे हम लोग उबार सकें, उसके लिए कैसे हम आवाज़ बन सकें, जो सीमित हमारी क्षमताएं हैं। उप महापौर के पास कोई असीमित क्षमताएं नहीं हैं या ना मैं कोई महापौर हूं कि मैं ही डिसीजन मेकर हूं, लेकिन उप महापौर होने के नाते जो मेरी सीमित क्षमताएं हैं उसमें मैंने असीमित अपनी आवाज़ को उठाने का प्रयास किया है। जब जब जहाँ जहाँ जिस जिस मद में भ्रष्टाचार की बात सामने है, मैंने यहाँ से लेकर उच्च पदाधिकारी तक जांच की मांग की है। और इस विषय पर भी मैं चाहूँगा कि इस विषय पर भी उसी स्तर पर नगर विकास मंत्री, आ, हमारे जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं, प्रधान सचिव, उनके स्तर तक भी हम लोग इस बात को पहुंचाएंगे कि जो भी चीज़ें हैं वो पूरी तरीके से स्पष्ट तौर से लोगों के बीच में आनी चाहिए। माननीय महापौर के ऊपर जो लांछन लग रहे हैं, महापौर को इस पर अपना स्पष्टीकरण देना चाहिए। माननीय महापौर को भी इस बात पर आ, मुझे लगता है कि अपनी बात रखना चाहिए, क्योंकि लांछन उनके ऊपर लग रहा है, तो वो ज़्यादा बेहतर उस पर स्पष्ट कर पाएंगे कि आखिर मामला क्या है और जांच के उपरांत ही कौन दोषी है कौन सही है ये बोलना उचित रहेगा। अभी इस बात पर किसी को भी दोषी कहना या किसी को भी सही कहना मेरे ख्याल से भी उचित नहीं है।
बिल्कुल, अपने उपमहापौर राजेश वर्मा जी को सुना, जैसा कि उन्होंने कहा जांच होना चाहिए और जो भी दोषी हैं उन पर कार्रवाई सरकार करे। नगर विकास मंत्री से भी ये मिलेंगे। इससे पहले ट्रेड लाइसेंस घोटाला मामले में डिप्टी सीएम से भी ये मिले थे और कार्रवाई की मांग की थी। बहरहाल अब देखना यह होगा कि इस मामले में क्या कुछ कार्रवाई सरकार करती है। Ashwani Kumar, big news, Bhagalpur.